सुप्रभात कक्षा द्वितीय बच्चों, विषय है आपका हिंदी रिमझिम। तो चलिए आप भी अपनी हिंदी की पुस्तक रिमझिम खोल लीजिए और इसमें देखिए।
इसमें बच्चों, हम अध्ययन कर रहे थे आपके छठवें अध्याय बहुत हुआ कविता का। और इस कविता में हमने बारिश के दिनों में होने वाली जो परेशानियाँ होती हैं उसके बारे में जाना। आपने इस चित्र के माध्यम से भी जाना कि इस घर में ये जो घर दिखाई दे रहा है आपको किस तरह से जगह जगह से पानी टप टप गिर रहा है, पानी चू रहा है। तो आज हम इस अध्याय से संबंधित जो कुछ कठिन शब्द हैं उनका अर्थ कॉपी में लिखेंगे। तो चलिए आप भी अपनी हिंदी की कॉपी खोल लीजिए बच्चों। तो देखिए, आप भी सबसे पहले आज की दिनांक दो सितंबर 2021 डाल लीजिए और फिर अध्याय संख्या छः बहुत हुआ, जिसके लेखक हैं हरीश निगम। हरीश निगम जी ने ये कविता लिखी है और फिर लिखेंगे आप कठिन शब्दों के अर्थ। तो इसमें बच्चों सबसे पहले लिखेंगे आप कीचड़। कीचड़, दलदल, आपने कभी देखा होगा, आप देखते ही होंगे बारिश के दिनों में पानी, मिट्टी में जब पानी गिर पड़ता है तो किस तरह से मिट्टी कैसी हो जाती है, गीली हो जाती है, चिपचिपी हो जाती है, तो दलदल जैसा हो जाता है ना, पैर फिसलते भी हैं, पैर धंसने भी लगते हैं। तो कीचड़ का हम लिखेंगे दलदल। और फिर इसमें दूसरा शब्द है चुआ। चुआ पानी टपकना। आप घरों में देखते होंगे नल से पानी टपकता है ना, नल लीक करते हैं, तो चुआ का है अर्थ टपकना। फिर तीसरा है बोरियत। बोरियत किसी काम में मन ना लगना। तो आप भी घर में बैठे बैठे कभी बोर हो जाते हैं और आपका भी किसी काम में मन नहीं लगता है बारिश के दिनों में, क्योंकि बाहर खेलना होता है, घर में बैठे बैठे बच्चे बोर हो जाते हैं, तो बोरियत का हम लिखेंगे किसी काम में मन ना लगना। फिर है चौथा इसमें मौन। मौन मतलब चुपचाप, किसी से कुछ ना बोलना, चुपचाप रहना, तो मौन का अर्थ लिखेंगे आप चुपचाप या चुप भी लिख सकते हैं। फिर पांचवा है सुआ। सुआ, सुआ तोते को कहते हैं, तो सुआ का अर्थ है तोता। फिर छठवां है इसमें ताल। ताल का अर्थ तालाब, तालाब। फिर सातवां है दुआ। दुआ करना मतलब प्रार्थना करना।
कविता में सब क्या प्रार्थना करने को कह रहे हैं कि बारिश बंद हो जाए। तो यहाँ पे दुआ का अर्थ है प्रार्थना करना, प्रेयर करना, है ना? तो आप बच्चों इस तरह से इन कठिन शब्दों के अर्थ कॉपी में लिखेंगे। अब देखिए आप अपनी हिंदी की पुस्तक खोल लीजिए और इसमें आप खोलेंगे page number thirty five, page number पैंतीस। और यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर लिखा है बरसात, फिर है बारिश कहने पर तुम्हारे मन में कौन कौन से शब्द आते हैं, सोचो और लिखो। तो हमने लिखा है यहाँ पे बारिश कहने पर, देखिए बारिश में क्या आता है, पानी, वर्षा होती है तो पानी गिरता है और अधिक पानी होने से क्या होता है, कीचड़ होता है ना, पानी, कीचड़। और आप देखते होंगे पहाड़ों में खेतों, फील्ड होते हैं जो, उनमें आपको क्या दिखती है, हरियाली दिखती है ना। और बारिश में हमें क्या ध्यान आता है, छाता भी ध्यान आता है। बच्चे तो थोड़ी सी भी बारिश होती है तो किस तरह अपना छाता लेकर बोलते हैं कि हम छाता लेकर कमरे से बाहर निकलेंगे। तो बारिश में हमें पानी, कीचड़, हरियाली, छाता, इन सब शब्दों का ध्यान आता है ना। तो आपको इनके अतिरिक्त यदि कुछ और शब्द लिखने हो तो आप अपने मन से लिख सकते हैं। फिर है इसमें दूसरा, जब बारिश होने लगती है तब तुम कहाँ खेलती हो, कौन-कौन से खेल खेलती हो। तो ये देखो बच्चों, इसमें बहुत अधिक हम लिखेंगे, बहुत अधिक बारिश में हम कहाँ खेलते हैं, घरों में खेलते हैं ना, क्योंकि बाहर तो बारिश होती है और बाहर निकल नहीं सकते, तो इसलिए इसका उत्तर हम लिखेंगे बहुत अधिक बारिश होने पर हम घरों में खेलते हैं। और घरों में हम हम लूडो, शतरंज, कैरम आदि खेल खेलते हैं। और यदि आप इनके अतिरिक्त अन्य के खेल खेलते हैं तो आप उन्हें भी लिख सकते हैं। तो आप इस तरह से इसका उत्तर लिख देंगे कि बहुत अधिक बारिश होने पर हम घरों में खेलते हैं और घरों में हम लूडो, शतरंज, कैरम आदि खेल खेलते हैं। तो इस तरह बच्चों आज आप ये जो दो प्रश्न हैं इनके उत्तर भी अपनी पुस्तक में ही करेंगे और साथ ही साथ कॉपी में कठिन शब्दों के अर्थ करेंगे। तो चलिए आज ये कार्य कर लीजिए। धन्यवाद बच्चों।